करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे world history लेक्चर 3 के। अगर हम world history की बात करें तो मेरे ख्याल में French Revolution, फ्रांसीसी क्रांति, एक ऐसा इवेंट है जिसने पूरी दुनिया को बदल के रख दिया। शायद इसकी वजह से डेमोक्रेसी आने लगी पूरी दुनिया में, इसकी वजह से लोगों के राइट्स को तवज्जो दी जाने लगी। French Revolution ने लोगों को यह बता दिया कि क्रांति अगर लोगों के लिए की जाए तो वो सही होती है। इसके इंपैक्ट बहुत ज्यादा हुए, पूरी दुनिया बदल गई दोस्तों। French Revolution probably one of the most important event that have ever occurred, बहुत ही ज्यादा इवेंट। तो इस Revolution की हम बात करेंगे, इस क्रांति की बात करेंगे, एक एक चीज पे हम नजर डालेंगे। ये लेक्चर पूरा देखिएगा, world history सीरीज चल रही है दोस्तों। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, एक सेकंड लगेगा बस, क्लिक करना है आपको सब्सक्राइब पे, बेल आइकन दबाइए, नोटिफिकेशन पाइए, कोई दिक्कत नहीं है। कमेंट करते रहिए, जो सवाल पूछता हूं उसके जवाब देते रहिए, लाइक करते रहिए। और इससे पहले world history के दो लेक्चर्स आ चुके हैं। लेक्चर 1 हमने देखा था कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, हालांकि history में मैंने पूरी कवर ही की है, आप देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट एंशिएंट मेडिवल वो सब कवर्ड है। लेकिन अभी हम मॉडर्न world history की बात करें तो हमने पहले कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की देखा था, ग्लोरियस Revolution 1688 की बात की थी। फिर हमने American Revolution, American war of independence देखा था, और आज हम French Revolution देख रहे हैं। इसके बाद हम देखेंगे 31 मई को लेक्चर आएगा rise and fall of Napoleon, मतलब नेपोलियन बोनापार्टे का जो एरा था उसके बाद क्या हुआ। तो बेसिकली अगर French Revolution की बात करें तो दो पार्ट में, एक तो French Revolution की आज हम बात करेंगे, उसके बाद नेपोलियन की बात करेंगे, समझ रहे हैं? तो चलिए आगे बढ़ते हैं, बहुत मजा आने वाला है। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी, मैं अपने लेक्चर के अपडेट्स देता रहता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। दोस्तों जैसे ही लेक्चर अपलोड होता है हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे, वैसे ही pdf अपलोड हो जाती है, तो इसकी pdf आपको तुरंत मिल जाएगी। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें, स्टडी ग्लो से सर्च करें। देखिए French Revolution क्या था, 1789 में शुरू हुआ था, ये जुलाई 1789 में शुरू हुआ था, ठीक है, और उसके बाद 1799 तक चला था, 10 सालों तक ये Revolution चला था। Revolution फेल हो गया था, बिल्कुल क्रांति फेल हो गई थी। मोनार्की को खत्म करने के लिए क्रांति आई थी, मोनार्की तो खत्म हुई नहीं, राजा महाराजा दोबारा आ गया, नेपोलियन लोगों का हिमायती बन के आया, लेकिन अपने आप को ही उसने एम्परर घोषित कर लिया बाद में, ठीक है। तो French Revolution फेल हो गया था, लेकिन इसका जो इंपैक्ट था ना, भले ही जो इसके ऑब्जेक्टिव थे वो अचीव नहीं कर पाया हो, लेकिन in the long term, long term objective इसने अचीव कर लिया। क्या होता है ना कि अगर मान लीजिए आप हैं, आप कभी बाहर नहीं निकले हैं, है ना, आप घर में ही हैं, आपके 20-25 साल 50 साल तक आप घर में हैं, 50 साल चलिए मान लीजिए एक ही जगह पे है, 50 साल बाद आप निकलते हैं बाहर, ठीक है, आप जाते हैं शिमला, आप जाते हैं उत्तराखंड, आप जाते हैं अमेरिका, है ना, पूरी दुनिया ट्रैवल करते हैं, पूरा भारत ट्रैवल करते हैं। वो ट्रैवल करके एक महीने में आप घर पे आ जाते हैं।
दोबारा आपको घर पे वापस रखना इज इम्पॉसिबल। आप दोबारा घर पे रह ही नहीं पाएंगे, क्योंकि आपने अब पूरी दुनिया देख ली है, बाहर का मजा आपने चख लिया है, तो आपको हम दोबारा घर में रख ही नहीं सकते, आप फिर जाएंगे वापस। कहने का मतलब यह है, French Revolution में भी यही था एग्जैक्ट। लोगों ने एक बार क्रांति का मजा चख लिया था, लोगों ने देख लिया था कि जब हमारे पास राइट्स आते हैं तो हम क्या कर सकते हैं। दोबारा मोनार्की लाओ, अब कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। जब एक बार दुल्हन बाहर चली गई, जिसको दबा के रखा हमने, उसको आप कितना भी फिर दोबारा दबाने की कोशिश करें, वो नहीं दबेगी, वो होगी क्रांतिकारी। तो यही French Revolution के साथ हुआ, समझ गए दोस्तों। French Revolution के पांच फेजेस हैं। अगर हम, अ, French Revolution को डिवाइड करें तो बेसिकली हम French Revolution को पांच फेजेस में स्टडी करते हैं। वो कौन-कौन से मैं फटाक से बता देता हूं और एक-एक फेज को हम स्टडी करने वाले हैं। सबसे पहला, इसको अभी मैं इस पे आऊंगा। सबसे पहला फेज है दोस्तों जब पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और इंटेलेक्चुअल क्राइसिस था, मतलब पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सोशल क्राइसिस था, ठीक है, वो हम देखेंगे। फेज टू दोस्तों, जब हमारी स्टेट जनरल बुलाई जाती है, ठीक है, पॉलिटिकल डेडलॉक हो गया था, उसको सॉल्व करने के लिए असेंबली बुलाई जाती है, पार्लियामेंट बेसिकली जिसको बोलते थे। तीसरा है दोस्तों संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना। चौथा है कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद क्या हुआ, और पांचवा और आखिरी राइज ऑफ नेपोलियन और French Revolution फेल्स। तो इन पांच फेजेस को हम देखेंगे बहुत अच्छे से, लेक्चर लंबा होगा, ठीक है। france देख लीजिए दोस्तों, ये आज का france है, है ना, ये यूरोप है पूरा का पूरा। ये france आप देख सकते हैं, france की कैपिटल पेरिस, बहुत ही खूबसूरत शहर। ये है लियोन, एक और बहुत ही, तो पेरिस बहुत ही खूबसूरत है भैया। एफिल टावर यहाँ पे यही मिलेगा, सिटी ऑफ लव बोला जाता है, जाइए घूमिए, हर किसी की फेवरेट डेस्टिनेशन है। बगल में है Belgium, Germany, Switzerland, Italy, Spain, ये सब, ठीक है। france और स्पेन हमेशा साथ साथ रहते थे, क्यों? देखिए एक चीज याद रखिएगा कि धर्म का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है यहाँ पे, ठीक है। धर्म का इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पे जो राजा है उसको रिप्रेजेंटेटिव ऑफ गॉड बोला जाता था, समझ रहे हैं। राजा जो बोल देता था ना, वो पत्थर की लकीर। राजा को ये पावर कहां से मिलती थी? चर्च से, चर्च से, पोप से, प्रीस्ट से ये पावर मिलती थी। तो राजा और ये जो प्रीस्ट है, चर्च है, साथ में काम करते थे। france में था कैथोलिक, france में कैथोलिक और स्पेन में भी कैथोलिज्म था, ठीक है। लेकिन यूनाइटेड किंगडम में कैथोलिज्म नहीं था, यहां पे था प्रोटेस्टेंट। अब इनमें मैं फर्क आपको बता चुका हूं, प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक्स क्या होते हैं। कैथोलिक्स क्या होते हैं, जो प्रोटेस्टेंट क्या होते हैं, जो basic teachings of Jesus Christ को फॉलो करते हैं, लेकिन कैथोलिक जो है वो सबसे पुराने हैं, ठीक है। और कैथोलिक्स उसमें और भी बहुत ज्यादा कुछ जोड़ देते हैं। तो जब कैथोलिक्स ने पूरा कंट्रोल लेना चाहा तब प्रोटेस्टेंट का उदय हुआ, समझ रहे हैं। तो यूके में प्रोटेस्टेंट और france में कैथोलिक, तभी एक धर्म बहुत बड़ी वजह था भैया। सिक्सटीन्थ, सेवनटीन्थ, एटीन्थ सेंचुरी में हंड्रेड ईयर वॉर्स ले लीजिए, सेवन ईयर्स वॉर्स ले लीजिए।
इंडिया में देख लीजिए, जहां पे भी france और ब्रिटेन रहेगा वो आपस में भिड़े हुए हैं दबदबा कायम करने के लिए। एक तो धार्मिक डिफरेंसेस, france पूरा कैथोलिक और यूके प्रोटेस्टेंट, दूसरा सबसे बड़ा डिफरेंस एक्सपेंशन, और तीसरा balance of power. French revolution से सबसे ज्यादा फायदा तो यूनाइटेड किंगडम को हुआ, सबसे ज्यादा ब्रिटेन को फायदा हुआ, समझ रहे हैं? तो ये चीज अभी हम देखेंगे एक एक को। अब हम देखते हैं दोस्तों कॉजेस। देखिए याद रखिएगा, जब भी Revolution आता है, क्रांति आती है, तो हमेशा तीन कॉजेस हम देखते हैं। फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस जब भारत का लड़ा गया 1857 में, उसमें भी यही तीन कॉजेस आपको देखने को मिलेंगे। हमेशा क्रांति की यही तीन कॉजेस होते हैं। क्रांति क्यों आती है? जब इंसान पागल हो जाता है, जब इंसान बोलता है भैया अब हम नहीं सह सकते, हमको हमारे राइट्स दे दो भगवान मालिक, दे दो किसी तरीके से। जब बहुत ज्यादा परेशान हो जाएगा, हद से ज्यादा उसका शोषण किया जाएगा, तभी आता है Revolution. सिंपल सी बात है, है ना? अगर आप, आप खुद ही देखिए ना, आप अपने परिवार में कब बगावत करेंगे? जब आपके राइट्स नहीं मिलेंगे, आपको बाहर जाने नहीं दिया जाएगा, हद से ज्यादा बंदिश लगाई जाएगी, आप रिबेलियन हो जाएंगे। लेकिन बढ़िया, अगर आपको बाहर जाने दिया जा रहा है सारे राइट्स, तो कोई Revolution की आवश्यकता नहीं। राजा का हित प्रजा के हित में है, ये चाणक्य ने बोला था, और यही बात बोली थी वोल्टायर ने भी। ठीक है, अभी हम देखेंगे एक एक चीज को देखेंगे। इंटेलेक्चुअल कॉज बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें सबसे पहले आता है दोस्तों, तीन कॉज हमेशा याद रखिएगा, चार cause in fact, economic cause, social cause, political cause, immediate cause. याद रखिएगा, कभी भी किसी भी Revolution, किसी भी रिबेलियन को जब आप कवर करें तो आपको ये चारों कॉज बताने हैं, समझ रहे हैं? और एक एक इमीडिएट कॉज होता है हमेशा। इसमें एक कॉज और जोड़ा है, इंटेलेक्चुअल कॉज। अब ये क्या था अभी हम देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं इकोनॉमिक कॉज की। देखिए इकोनॉमिक कॉज की बात करें, आ, क्या था कि जब अपना घर जल रहा होता है तो दूसरे की प्रॉब्लम में टांग नहीं अड़ानी चाहिए, पहले अपने घर को देखो, समझ रहे हैं? france की बात करें, बर्बॉन डायनेस्टी थी, ठीक है, बर्बॉन डेस्पॉट्स थे बेसिकली। ये कौन थे? लुई द फोर्टीन्थ जो थे, तगड़े राजा थे, समझ रहे हैं, तगड़े राजा थे। हालांकि उनके पास पूरी ताकत थी, लेकिन उन्होंने एक्सपैंड किया। सोलह में आए थे वो, 1715 तक रहे थे। 1715 के बाद जो राजा आए लुई द फिफ्टींथ, बेकार राजा थे, कई वॉर लड़े। लुई द सिक्सटींथ की बात करें, वो और बेकार राजा थे, सबसे बेकार राजा भैया, उन्हीं के में तो क्रांति हो गई, ठीक है। लुई द सिक्सटींथ की बात करें तो इनके रेन में सेवन इयर्स वॉर हुआ, मैंने शायद लुई द फिफ्टींथ बोल दिया था, लुई द सिक्सटींथ की रेन में हुआ था, ठीक है। और ये सब बिल्कुल इनके पास पूरी पावर रहती थी, एब्सोल्यूट मोनार्की थी। इन राजाओं को कोई फर्क नहीं पड़ता था, लोग मरे चाहे जिए। अभी मैं बताता हूं, सोशल कॉज सबसे इंपॉर्टेंट सोशल कॉज था, ठीक है। तो इकोनॉमिक कॉज में अगर हम बात करते हैं तो हुआ क्या कि इधर सेवन इयर्स वॉर हो गया था। मैंने बताया ना कि जहां पे भी आपको ब्रिटेन और france मिलेगा, ये दोनों आपस में भिड़े हुए थे।
सेवन इयर्स वॉर हुआ 1756 से लेकर 1763 तक। इसको वर्ल्ड वॉर जीरो भी बोला जाता है क्योंकि पूरी दुनिया या तो ब्रिटेन का साथ दे रही थी या फिर france का साथ दे रही थी, समझ रहे हैं। और इसमें भी आपको धार्मिक एंगल और एक्सपेंशन देखने को मिलेगा, कैथोलिक वर्सेस प्रोटेस्टेंट। अब इस सेवन ईयर वॉर में कौन हारा? france हार गया। france हारा, ब्रिटेन के साथ जंगों में france हारा, ब्रिटेन जीत गया। लेकिन दोनों देश जो हैं, दोनों डायनेस्टीज को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। नुकसान कैसे हुआ? ब्रिटेन ने भी बहुत ज्यादा रिसोर्सेज दे दिए थे, बहुत पैसा लगा दिया था, जिसकी वजह से उसने अमेरिका जो था ब्रिटेन की कॉलोनी था, मैंने बताया था ना पिछले लेक्चर में, अमेरिका में भर भर के टैक्स लगाए। और france भी बैंकरप्ट हो गया था, मतलब बहुत बैंकरप्ट इन द सेंस की france में भी बहुत पैसा बहुत कम था। और ये दिक्कत और ज्यादा बढ़ गई जब 1781 आ गया। 1781 में क्या हुआ, मैंने बताया ना अभी, जब अपना घर जल रहा हो तो दूसरे के प्रॉब्लम में हाथ मत अड़ाओ, पहले अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करो। इधर अमेरिका में Revolution आया हुआ है, अमेरिकन और ब्रिटेन भिड़े हुए हैं आपस में, अमेरिका ब्रिटेन की कॉलोनी था। france ने इसका फायदा उठाना चाहा। एक तो सेवन इयर्स वॉर हारा था, ऊपर से क्या हुआ, france ने यह बोला एक काम करते हैं, अमेरिका को अपनी आर्मी सप्लाई कर देते हैं, अमेरिका को सपोर्ट दे देते हैं। अमेरिका france की मदद से ही तो जीता ना, france और स्पेन की मदद से। तो अमेरिका को 1781 में लुई द सिक्सटींथ ने आर्मी भेज दी। अब यहां पर लोगों का दिमाग खराब हो गया। जब आर्मी भेजी france को तो कुछ मिला नहीं, सत्रह सौ तिरासी में ट्रीटी ऑफ पेरिस हुई बस, और क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ। france को एक ढेला नहीं मिला, तो france को कुछ मिला नहीं। और इधर अमेरिका आजाद हो गया, अमेरिका ने अपना संविधान बना लिया और ब्रिटेन अमेरिका से बैकआउट कर गया। france को क्या मिला, कुछ भी नहीं, नथिंग। तो क्या हुआ, हुआ ये, ये जो इतना पैसा खर्च किया था लुई द सिक्सटींथ ने, इससे फाइनेंशियल बैंकरप्सी आ गई। ऊपर से इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ज्यादा खराब चल रही थी दोस्तों, क्योंकि उस समय france में फेमाइन भी आया था, अकाल भी पड़ा था। अब उस समय there was no industrial sector, only agriculture sector, service sector भी था उस समय। वैसे आपको पता नहीं होगा भैया, बड़ी सेवाएं होती थी, एनीवे वो एक अलग चीज है। लेकिन उस समय देयर वाज ओनली एग्रीकल्चर, ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ कृषि थी जिससे ये सर्वाइव कर सकते थे। तो भैया ऐसा हुआ कि कृषि, इधर अकाल पड़ा हुआ है, अब देखिए आपके पास पैसा नहीं है, लॉ एंड ऑर्डर भी नहीं, लॉ एंड ऑर्डर पूरा कोलैप्स कर गया था, लॉ एंड ऑर्डर पूरी तरीके से कोलैप्स कर गया था, लोग परेशान, लोग गुस्से में थे, ठीक है। अब लोग यहां पे गुस्से में थे, लोगों के पास पैसा नहीं है। You will be surprised to know कि from 1781 to 1789 there was no salary of the officers, officers were not paid, उनको पैसा ही नहीं मिला। आठ साल तक उन्होंने फ्री फंड में काम किया है, समझ रहे हैं, आर्मी ने फ्री फंड में उनको पैसा मिलता ही नहीं था, पैसे ही नहीं थे। लेकिन राजा मस्त, जनता पस्त, राजा को कोई फर्क नहीं पड़ता था। इनकी जो बीबी थी लुई द सिक्सटीन की, एंटोनेट, विलियम, अ, क्या नाम था भूल गया मैं, विलियम एंटोनेट क्या था, आप थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, एकदम दिमाग से अभी स्लिप हो गया, अभी याद था मुझे, स्लिप हो गया। तो वो ऑस्ट्रिया की थी, बड़ी सुंदर, बहुत ही खूबसूरत। तो लुई द सिक्सटीन उन्हीं में ही मस्त रहते थे, है ना। दूसरी चीज, इनका जो फोर्ट था, ठीक है, बहुत ही खूबसूरत, इतना बड़ा किला दोस्तों, वर्साइल फोर्ट, जो ये पैलेस था, ट्रीटी ऑफ वर्साइल आपने सुना होगा, ठीक है। चलो कमेंट बॉक्स में बता दो भैया ट्रीटी ऑफ वर्साइल, वैसे मैं इसको कवर करूंगा, क्या हो, क्या थी ट्रीटी ऑफ वर्साइल। वर्साइल एक सिटी है अब तो इस समय france में, ठीक है। अभी भी ये जो फोर्ट है, पैलेस है वर्साइल में, वो देखने लायक है, टूरिस्ट प्लेस है इस समय। तो इतना खूबसूरत, इधर लोग मर रहे हैं, इधर वर्साइल का पैलेस पूरा बना लिया, बहुत ही खूबसूरत। राजा को कोई फर्क नहीं, राजा अय्याशी में मस्त, अरे भाड़ में जाए, पैसे हैं ले लेंगे ना, पैसे ही तो है, टैक्स लगाओ लोगों पे, क्या दिक्कत है, खत्म। यहां से आता है हमारा सोशल कॉज, ठीक है। ये समझे आप जो मैंने अभी आपको बताया, इकोनॉमिक कॉज समझे, ठीक है। <clears throat> इकोनॉमी बिल्कुल फाइनेंशियल बैंक्रप्सी थी, और जहां जब पैसा नहीं होता लोगों के पास तब हमेशा क्रांति आती है। दूसरी चीज दोस्तों क्या है, सोशल कॉज बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। देखिए सोशल कॉज की बात करें दोस्तों तो france में डिवीजन था, समझ रहे हैं, डिवीजन था, तीन स्टेट, तीन स्टेट कौन कौन सी, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड। ध्यान से, बहुत ही ज्यादा ध्यान से सुनिएगा, ये सोशल कॉज बहुत इंपॉर्टेंट है। अबे यार <laughs> मैंने पॉलिटिकल कॉज में लगा दिया, ये यहां लगाना चाहिए था, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पूरे लेक्चर में याद रखनी है, बहुत आसानी से समझा रहा हूं, एक एक चीज समझ में आ जाएगी। सिंपल सा लॉजिक है। पूरी दुनिया में डिवीजन था, क्लास डिवीजन था, france में भी डिवीजन था, ठीक है। तीन स्टेट थे, तीन ग्रुप थे। पहला कौन था, सबसे ऊपर होता था राजा, सबसे ऊपर आपका मोनार्की राजा, ठीक है। राजा को पावर देता था कौन, क्लर्गी, प्रीस्ट, ठीक है, जो चर्च में काम करते थे, जो चर्च के पुजारी होते थे, समझ रहे हैं, ये क्लर्गी, ठीक है, ये बड़े अमीर क्लर्गी ये जो होते थे, इनके पास खूब पैसा होता था, ठीक है, पूरा राजा को सपोर्ट देते थे ये, आ, लोगों के पूरा पूरा ऊपर कंट्रोल करते थे ये। कैसे कंट्रोल करेंगे भैया, लोगों को बताते थे ना कि अगर ये नहीं करोगे तो भगवान तुमको सजा देगा। अगर उस समय बीमारी होती थी तो बोलते थे भगवान की मर्जी है, इसलिए तुमको बीमारी हो गई है, वायरस वायरस कुछ आया नहीं था, तो लोग मानते थे। बहुत बुरी हालत थी दोस्तों। तो इनके पास पूरी ताकत थी, लेकिन ये लोग थे माइनॉरिटी में। यही दिक्कत है, आज तक मुझे ये नहीं समझ में आया, माइनॉरिटीज रूल ओवर मेजॉरिटी। पूरी दुनिया उठा के देख लीजिए आप, पूरे सारे देश उठा के देख लीजिए, always minority rule over majority. और उसको जस्टिफाई करने के लिए वो मेजॉरिटी को वीक, मतलब उनको कमजोर करवाते हैं, एहसास करवाते हैं कि तुम बहुत कमजोर हो, तुम तो हमेशा से ही कमजोर रहे हो, समझ रहे हैं। ये बिल्कुल आप सही है, आप देख लीजिएगा, इतिहास देखिए उठा के। तो ये जो क्लर्गी है, ठीक है, ये जो प्रीस्ट है, है ना, इनके पास पूरी ताकत, ये था फर्स्ट स्टेट, मोनार्की के नीचे आता था, और ये पूरी, ये राजा को पूरी ताकत प्रोवाइड करता था, पूरा पीछे ठप्पा लगा देता था कि अरे भैया राजा भगवान है, भगवान का रिप्रेजेंटेटिव है, जो ये बोल रहा है, जो अय्याशी कर रहा है, तुम्हारा काम है चुपचाप सुनना, तुम सुनो। लोग सुनते थे बैठ के, समझ रहे हैं।
दूसरा आता था नोबेलिटी, फ्यूडल लॉर्ड्स, नोबेल्स, ये बड़े अमीर फ्यूडल लॉर्ड्स थे, बाहुबली होते हैं ना, देखते हैं आप गांव में मिलते हैं, पहले अब तो इतना नहीं है, लेकिन आपने देखा ना कितने बड़े बड़े बाहुबली, बहुत सारे नेता, नाम नहीं लूंगा, फ्यूडल लॉर्ड्स, खूब जमीनें इनके पास, पैसे, अमीर, ये भी राजा को सपोर्ट करते थे। और तीसरे बेचारे सबसे दबे कुचले, तीसरा स्टेट था यहां पे कॉमन पीपल का। कॉमन पीपल 98% वर कॉमन, कॉमन 92, 90 to 95% were common people. समझ रहे हैं, मेजॉरिटी वर कॉमन पीपल। इसमें कौन कौन आते थे? किसान जो आते हैं, जो आर्टिजन्स आते हैं, ठीक है, factory workers, lawyers, social workers, social workers का इंटेलेक्चुअल्स, ये सब आते हैं जो बेचारे सबसे नीचे है, जिसमें फार्मर सबसे ज्यादा आते थे, किसान, क्योंकि वहीं से तो पैसा आता था ना, और पैसा आएगा कहां से, समझ रहे हैं। तो थर्ड स्टेट आप याद रखिएगा, ये जो कॉमन पीपल है। बाकी अगर जमीन के हिसाब से देखें, देखिए पहले क्या होता था, जिसके पास ज्यादा जमीन उसको ज्यादा ताकत। तो ये जो पहले के दो थे, इनके पास खूब सारी जमीन, ठीक है, नोबल्स और प्रीस्ट के बाद खूब जमीन है, तो इनको खूब ज्यादा ताकत थी। इनके पास कुछ भी नहीं था, लैंडलेस लेबरर्स थे ये लोग, जो थर्ड स्टेट, जो कॉमन पीपल था। ये है हमारा सोशल कॉज, समझ रहे हैं। पॉलिटिकल कॉज की बात करें दोस्तों तो लॉ एंड ऑर्डर था नहीं, है ना। राजा के जो एडवाइजर्स थे वो भी राजा की ही तरह थे। एक तरीके से भयानक अनस्टेबिलिटी थी, है ना। france में लग ही रहा था कि अब Revolution आएगा, अब Revolution आएगा, समझ रहे हैं। तो प्रॉब्लम बहुत ज्यादा थी। लेकिन सबसे बड़ा इंटेलेक्चुअल कॉज, इंटेलेक्चुअल कॉज दोस्तों देखिए france में क्या था, ये प्रबोधन काल था, रेनेसा पीरियड था, ठीक है। france में बहुत सारे इंटेलेक्चुअल्स आए और इन्होंने अपने व्यूज रखे, जिसकी वजह से लोग जागरूक हुए। इनमें आए वोल्टायर। वोल्टायर ने बोला फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, क्या बात है। उस समय फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं था। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, जो बोलना है बोलो, गंदा नहीं बोलो, अच्छा बोलो लेकिन बोलो। चर्च कुछ गलत कर रहा है बोलो, राजा कुछ गलत कर रहा है बोलो। Freedom of expression, freedom of expression is the most important thing. किसी भी देश में फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, किसी भी डेमोक्रेसी में is the most important thing. वही तो आपको राइट देता है ना। अरे भैया आपको कोई प्रॉब्लम है, सरकार अच्छा काम नहीं करे तो आप बोलेंगे ना, सवाल पूछेंगे। डेमोक्रेसी में सवाल पूछना है, ये शुरुआत है रिपब्लिक की, डेमोक्रेसी की शुरुआत है, freedom of expression. Montesquieu, Montesquieu ने बोला बैलेंस ऑफ पावर, क्या बात है, बैलेंस ऑफ पावर, यहां पे सेपरेशन, पावर को सेपरेट कर दो, रिलीजन को सेपरेट कर दो, और यहां पे बैलेंस ऑफ पावर रखो, जुडिशियली, जुडिशरी, लेजिस्लेटिव और एग्जीक्यूटिव, ये तीन विंग, और ये तीनों एक दूसरे को चेक करें, बैलेंस करें, बैलेंस हो, सेपरेशन ऑफ पावर का कंसेप्ट दिया। डेमोक्रेसी आ रही है यहां पे, रिपब्लिक हो रहा है france. रूसो आए, रूसो ने तो क्या कमाल, रूसो ने तो बोल दिया, रूसो का तो जो जवाब ही नहीं है, उन्होंने तो सीधा बोल दिया देखो ऐसा है ना, ये जो राजा बोलता है ये भगवान का रिप्रेजेंटेटिव सब बकवास है, ऐसे तो उन्होंने नहीं बोला। रूसो ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट लिखी थी, सोशल कॉन्ट्रैक्ट बुक लिखी थी, उसमें उन्होंने साफ बोल दिया the people and the king are in the contract, दोनों का कॉन्ट्रैक्ट है, राजा को लोगों के हिसाब से काम करना पड़ेगा, समझ रहे हैं, by the people for the people of the people. सीधा उन्होंने बोल दिया कि राजा को लोगों के हिसाब से काम करना पड़ेगा। इंटेलेक्चुअल कॉज था, बड़े बड़े सोशलिस्ट जो थिंकर्स थे, ठीक है, जॉन लॉक्स और बहुत सारे, उन्होंने लोगों को जगा दिया। इमीडिएट कॉज क्या था? इमीडिएट कॉज की बात करें दोस्तों, एक तो वैसे ही बैंकरप्सी है, आठ साल से सैलरी नहीं मिली है, ऐसे ही फ्री में काम हो रहा है, आर्मी वाले ऐसे ही फ्री में काम कर रहे हैं, अकाल पड़ा हुआ है, फेमाइन है, ठीक है, लोगों के पास खाने को नहीं है, वॉर लड़ चुका है france. राजा क्या बोल रहा है, पैसा चाहिए पैसा, टैक्स बढ़ाओ, टैक्स बढ़ाओ, हम कुछ नहीं जानते, टैक्स बढ़ाओ, खत्म। टैक्स बढ़ाना ये टॉर्चर था लोगों पे। लोगों ने बोला पागल आगल हो गया है क्या, टैक्स बढ़ाओ, इतनी बुरी हालत है। आप खुद सोचिए, आपके घर में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आई हो, ठीक है, आपके पास बहुत ज्यादा दिक्कत हो और अथॉरिटीज आपको और टॉर्चर करे, आप पागल हो जाएंगे, आप विद्रोह कर देंगे, लड़ाई करेंगे। यही लोगों ने किया। नए टैक्सेस जो लगा दिए, ठीक है, यहां पे राजा ने नए टैक्सेस, क्योंकि इनको पैसा चाहिए था, थर्ड नोबिलिटी। अब देखिए पहले दो स्टेट जो हैं, मतलब जो प्रीस्ट हैं, समझ रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा, और जो नोबेल्स हैं, इनको टैक्स ही नहीं देना पड़ता था, they were free of tax, ठीक है। अब अगर इनकी बात करें, ये प्रीस्ट, इनके पास all powers but no responsibility, इनके पास पावर सारी थी, सारी ताकत, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी कोई नहीं। ये लोग बोलते थे हम टैक्स देंगे ही नहीं, क्यों दे, हमारे पास तो राजा का सपोर्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो तीसरा स्टेट था, third state, no power but all responsibility, उनके पास पावर नहीं थी लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी सारी थी। समझ रहे हैं कि हमको सब कुछ, मतलब हर एक चीज के लिए हमें रिस्पॉन्सिबल है। जो थर्ड स्टेट था उनको खूब सारे भर भर के राजा को टैक्सेस देने पड़ते थे। ये चीज आप समझे कि नहीं? तो जब राजा ने टैक्स लगाए, यही जो तीसरा स्टेट था इसने बोला ऐसा है बहुत हो गया, विद्रोह करते हैं, बहुत हो गया, अब ऐसे तो चलेगा नहीं। हालांकि शुरुआत में तो उन्होंने विद्रोह की नहीं सोची, इन्होंने बोला अब हम ये सब नहीं सहेंगे, ठीक है, ये जो इतना लोग परेशान हो गए, 1789 आते आते लोगों का सब्र टूट गया और लोगों ने बोला हमको चाहिए पार्लियामेंट्री रिफॉर्म्स, बस हमको चाहिए पार्लियामेंट्री रिफॉर्म। याद रखिएगा शुरू में यहां पर रिपब्लिक बनाने की मांग नहीं थी, france को शुरू में रिपब्लिक बनाने की मांग नहीं की गई, बाद में की गई। ये समझे आप, शुरू में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी, जैसे इंग्लैंड में आया था कि संविधान के दायरे में राजा रहे, राजा पे अंकुश लगाना बहुत जरूरी है। तो पार्लियामेंट्री रिफॉर्म की यहां पे लोग मांग करने लगे, ठीक है, कि अब ऐसा तो होगा नहीं।
किंग विदाउट पावर, बस अब हमको पार्लियामेंट्री रिफॉर्म चाहिए। राजा ने बोला बोलते रहो बोलते रहो, जो बोलना है बोलो, कोई दिक्कत नहीं है, तुम्हारा काम है बोलना, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन वोल्टेयर देगा बोलो। सरासर रिजेक्ट कर दिया, कोई रिफॉर्म विफॉर्म नहीं मिलेगा, चुपचाप टैक्स भरो बस। उसके बाद हम देखते हैं दोस्तों कहानी आगे बढ़ती है, लोगों की सारी डिमांड्स को खारिज कर दिया, लोगों का और गुस्सा भड़क गया। अब हम देखते हैं दोस्तों हमारे Revolution की शुरुआत हो जाती है। कैसे? थर्ड स्टेट, अभी मैंने बताया थर्ड स्टेट का उदय होता है, ठीक है। इस, इस इन डिमांड्स को खत्म करने के लिए स्टेट जनरल बुलाई गई। ये राजा जब मन होता था, ये पार्लियामेंट थी एक तरीके से, लेकिन ये पूरी राजा के हाथ में रहती थी, क्योंकि यहां पे जो शुरू के दो स्टेट थे उनके पास वोटिंग राइट्स थे, ज्यादा वोटिंग राइट। देखिए अगर हम बात करें स्टेट जनरल के, आप इसके बारे में थोड़ा बैकग्राउंड समझ लीजिए। 1614 में बनाई गई थी, ठीक है। इसमें again first state, second state और थर्ड स्टेट का रिप्रेजेंटेशन था। लेकिन प्रॉब्लम यह थी कि वोटिंग राइट्स, एक ग्रुप को एक वोटिंग राइट मिला था, मतलब अगर ये क्लर्गी है तो इनका एक वोटिंग राइट है, नोबिलिटी है एक वोटिंग राइट और इनका एक वोटिंग, तो टोटल तीन वोटिंग राइट्स थे। समझ रहे हैं? यहां पे हर इंसान पॉपुलेशन के हिसाब से रिप्रेजेंटेशन नहीं था, ग्रुप के हिसाब से रिप्रेजेंटेशन था। समझ रहे हैं? तो क्या होता था, राजा को जब भी कोई प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती थी, प्रॉब्लम क्या, राजा को जब भी अपने फेवर में फैसला लेना होता था तो स्टेट जनरल को बुला लेता था, ठीक है। ये ऐसी नहीं थी पार्लियामेंट, ऐसी नहीं थी कि हर साल मिलेगी, जब राजा का मन होता था स्टेट जनरल बुलाता था। राजा ने बुला दी लुई द सिक्सटीन, स्टेट जनरल बुलाई। लुई द सिक्सटीन को लगा इस बार भी मेरे ही फेवर में फैसला जाएगा। क्यों? क्योंकि वोटिंग राइट्स तो मेरे पास है ना। कैसे? फर्स्ट और सेकंड स्टेट को अभी मैंने बताया ना एक एक वोट है, तो दो वोट इनके पास है और थर्ड स्टेट को एक वोट है, यानी कि टू वन से हम जीत ही जाएंगे। यानी कि सपोर्ट क्लर्गी और नोबिलिटी का मेरे पास है, ठीक है। मिडिल क्लास वोट कर भी दे तो क्या, वोटिंग राइट तो उनके पास एक ही ना, one group is equal to one vote, simple सी बात है। तो यहां पे लुई द सिक्सटीन को लगा अरे कुछ नहीं है यार, स्टेट जनरल बुलाते हैं। और स्टेट जनरल एक तरीके से लोगों के डिमांड को सप्रेस करने का तरीका था। लुई द सिक्सटींथ के राजा ने बोला था, फाइनेंस मिनिस्टर ने बोला था, इनके एडवाइजर्स ने बोला था, लोगों की बात मान लो, ठीक है, जो इनका भला चाहते थे, लोगों पे नए टैक्सेस मत लगाओ, लोग वैसे ही बहुत परेशान हैं। राजा ने सुनी ही नहीं। मैंने बताया ना, राजा मस्त जनता पस्त, राजा अय्याशी में बिजी है अपनी, समझ गए? तो ये चीज। अब उसके ऊपर, उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, ठीक है, स्टेट जनरल बुलाई गई, 5 मई 1789 को मीटिंग हुई। यहां पे तीनों इधर पे क्लर्गी, नोबिलिटी, मिडिल क्लास आए। अब ये तीसरे थर्ड स्टेट ने बोल दिया, ये जो बेवकूफ बना रहे हो ना हमको इतने दिनों से, अब ये नहीं होगा, अब आज से हम ये नहीं करेंगे। We want voting rights based on the population.
होता है ना जैसे हमारे यहाँ वोट पॉपुलेशन के हिसाब से वोट्स को डिवाइड किया जाता है, कंस्टिट्यूएंसी को डिवाइड किया जाता है, ऐसे ही बोला जिसकी जितनी पॉपुलेशन उसके उतने वोट, वोटिंग राइट्स। यानी कि थर्ड स्टेट, अभी मैंने बताया ना 90 टू 95% वर थर्ड स्टेट। ये थर्ड स्टेट का नाम इसीलिए मैंने बोला था बार बार आएगा, कॉमन पीपल थे। उन्होंने बोला हम लोग इतने ज्यादा हैं, करोड़ों में हैं, हमको वोटिंग राइट ज्यादा दो। लोगों को वोटिंग राइट्स देने का मतलब यह था, जो कॉमन पीपल थे उनको वोटिंग राइट्स देने का मतलब यह था कि असेंबली में स्टेट जनरल में उनकी पावर। लेकिन अब यह बहुत जरूरी था। राजा ने बोला तुमको वोटिंग राइट चाहिए अभी देते हैं। राजा ने असेंबली का गेट ही बंद कर दिया, स्टेट जनरल का गेट बंद कर दिया। अब दोस्तों स्टेट जनरल के बाहर था टेनिस कोर्ट, ध्यान रखिएगा यह बहुत इंपॉर्टेंट है, टेनिस कोर्ट था। लोग जो है, जो थर्ड स्टेट के लोग हैं, रिप्रेजेंटेटिव, वो यहां पे आए। टेनिस कोर्ट में पूरा जमावड़ा, क्योंकि इधर स्टेट जनरल के दरवाजे बंद है, अंदर कौन है? अंदर क्लर्गी और मतलब फर्स्ट स्टेट और सेकंड स्टेट, क्लर्गी और नोबेल्स, समझ गए। बाहर जमावड़ा लगाया, टेनिस कोर्ट था वो, वहां पे शपथ ले ली। क्या शपथ ले ली? नेशनल असेंबली बनाएंगे हम, तुम्हारी स्टेट जनरल को हम नकारते हैं और आज से हम नेशनल असेंबली बनाएंगे। और यहीं से ये नेशनल असेंबली का उदय हो गया। समझ रहे हैं, नेशनल असेंबली का उदय हो गया। ये लोगों की असेंबली थी, लोग यहां पे मिले थे। राजा ने पता है क्या किया? लुई द सिक्सटींथ ने बोला नेशनल असेंबली बनाने चले हो। लुई द सिक्सटींथ ने आर्मी भेज दी, अपनी फोर्स भेज दी और लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डाला जाने लगा। मई में, मई जून में बाकायदा दंगे हो गए, है ना, और लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डाला जाने लगा। हर जगह रियॉट्स हो गए, प्रॉपर्टीज को लूटा जाने लगा, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम। अब क्या करें, कुछ तो तुरंत करना है वरना बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। समझ रहे हैं? तो हम ये देखते हैं कि जितने भी लोग थे वो पेरिस में ऑलरेडी थे, ठीक है, और ऊपर से राजा ने फोर्स भेज दी। राजा ने डिमांड तो को तो कुछ किया नहीं, ठीक है, ऊपर से यहां पे फोर्स का और बल, लोगों का और मूड खराब हो गया। अब Revolution को और ज्यादा बल मिलता जा रहा है, समझ रहे हैं? तो ये सब कुछ। अब दोस्तों हम ये देखते हैं टेनिस कोर्ट नेशनल असेंबली का उदय हो गया, ठीक है, नेशनल असेंबली, लोगों की असेंबली, थर्ड नोबेल्स, अब पावर इन्हीं के पास थी, नेशनल असेंबली के पास थी, समझ रहे हैं। अब यहां पे दोस्तों हो क्या रहा है कि जब आर्मी विद्रोह कर देगी तब आपका पत्ता साफ। आर्मी को पैसे, ऑफिसर्स को पैसे नहीं मिल रहे थे। राजा ने पता क्या किया, राजा लुई द सिक्सटीन हर किसी को अपना दुश्मन देखने लगा। मतलब कोई भी अगर उसको सही एडवाइस देता था, जैसे अगर कोई मिनिस्टर बोल रहा है सर प्रॉब्लम हो सकती है मत करिए, ठीक है, अभी बहुत दिक्कत है, आपने जो डिसीजन लिया वो वापस ले लीजिए, उठा के जेल में डालो इसको, ऐसे करता था राजा। कोई भी उसको सही एडवाइस देता था जेल में। तो जो इनके साथ थे, जो मिनिस्टर्स थे, जो आर्मी मैन थे, उनका भी मूड खराब हो गया।
और आर्मी, मैंने अभी बताया, आठ साल से ऑफिसर्स को कोई सैलरी तो मिली नहीं थी, पैसा नहीं मिलेगा तो क्यों, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा था, तो पैसा अगर नहीं मिलेगा तो कोई क्यों काम करेगा, सीधी सी बात है, समझ रहे हैं। तो अब यहां पे क्या हुआ, मूड खराब हो गया, आर्मी ने भी, बहुत सारे आर्मी ऑफिसर ने नेशनल असेंबली को ज्वाइन कर लिया, समझ गए। उसके बाद दोस्तों 14 जुलाई को सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट हुआ, Revolution का स्टार्ट यहीं से होता है, 14 जुलाई 1789 से। 14 जुलाई क्या था, बेस्टाइल फोर्ट था, ये एक आर्मी फोर्ट और एक प्रिजन थी, एक जेल थी, ठीक है। यहां पे जो लोग थे, जो दंगाई थे, जो थर्ड स्टेट थी, यहां पे गए और इस बेस्टाइल फोर्ट की ईंट से ईंट बजा दी। बेस्टाइल फोर्ट एक ऐसा फोर्ट है, यहां पे सारे जो हथियार के जखीरे थे यहां पे रखे हुए थे, सब लूट लिए। दोस्तों ये पूरा फोर्ट आपको दिख रहा है ना, ये जो फोर्ट है ये बेस्टाइल फोर्ट है, एक एक ईंट, मतलब ये पूरा निस्तना नाबूद कर दिया था, ये पूरा गायब हो गया था, एक ईंट नहीं बची थी, ठीक है, खत्म कर दिया था 14 जुलाई। और जब ये तो सबसे बड़ा एरिया था, ये सेंटर ऑफ पावर था एक तरीके से, है ना। और बेस्टाइल फोर्ट को जब अटैक किया तो 14 जुलाई 1789 को ये Revolution जो है वो शुरू हो गया, समझ रहे हैं। france में नेशनल हॉलिडे डिक्लेयर कर दिया और ये Revolution शुरू हो गया। अब ये देख लीजिए दोस्तों, उस समय का france है, देख रहा है आपको, ये इधर ये देख सकते हो ना, ये ऑस्ट्रिया है, ठीक है ना, ऑस्ट्रिया ऊपर चले जाइए तो प्रूसिया आपको मिल जाएगा, ये देखिए, ठीक है। और ये प्रूसिया ऑस्ट्रिया, अभी मैं जब यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी बताऊंगा तो उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, ठीक है। उसके बाद स्मॉल जर्मन स्टेट है, और ये बाद में सब यूनाइट हो जाएंगे। ये इटली, ठीक है, ये पूरा इटली, ये भी यूनाइट हो जाएगा, French Revolution का ही असर था, ठीक है। अब दोस्तों हुआ क्या कि जब ये सब कुछ हुआ है ना, नेशनल असेंबली में पावर बहुत ज्यादा थी, आर्मी नेशनल असेंबली के साथ हो गई, राजा को पता चल गया अब मेरा पत्ता साफ, तो अब नई पावर ऑफ सेंटर क्या हो गई, नेशनल असेंबली, यानी कि स्टेट जनरल खत्म, नेशनल असेंबली अब नई पावर सेंटर हो गई, समझ रहे हैं। अब हम ये देखते हैं कि संविधान की शुरुआत हुई, कॉन्स्टिट्यूशन की शुरुआत हुई, समझ रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन की शुरुआत हुई, संविधान की शुरुआत हुई। अब संविधान की शुरुआत कैसे, यहां पे नया संविधान बनाओ। अभी तक याद रखिएगा ये 1791 है और हम ये देखते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की की बात अभी तक नहीं, रिपब्लिक की बात अभी तक नहीं हो रही है। लोग बोल रहे हैं कि हमको कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की से कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर राजा अंकुश में रहे तो क्या दिक्कत है, हमको रूल से प्रॉब्लम है, जिस तरीके से ये रूल कर रहा है उससे प्रॉब्लम है, हमको राजा से कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो बात कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की ही की हो रही है। और सितंबर 1791 में france ने अपना पहला कॉन्स्टिट्यूशन पेश कर दिया, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन, समझ रहे हैं। फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें दोस्तों तो उसके फीचर्स क्या थे, ठीक है, हम फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर्स देख लेते हैं, ठीक है। जब पहला कॉन्स्टिट्यूशन आया पहले कॉन्स्टिट्यूशन के फीचर्स ये थे दोस्तों कि सबसे पहले तो इसमें वोटिंग राइट्स की बात करें तो इसमें दो तरीके के वोटिंग राइट्स थे, ठीक है। एक थे एक्टिव सिटीजन, एक्टिव मतलब जो टैक्स पे कर रहे हैं उनको राइट टू वोट था। 745 मेंबर्स की असेंबली बनाई गई जो इनडायरेक्टली इलेक्ट होके आएंगे, और जो टैक्स पे कर रहे हैं वो वोट कर सकते थे, टैक्स नहीं पे कर रहे वो नहीं करेंगे, समझ रहे हैं। पहली बार यहां पे जो ह्यूमन राइट्स है, ह्यूमन और सिविल राइट्स को रखा गया। लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ये आपने सुना ही होगा, French Revolution से आया। पहली बार लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी को रखा गया, समझ रहे हैं। इनको राइट्स ऑफ मैन बोला गया। बहुत ही ज्यादा important, declaration of the rights of man and the citizen. ये पहली बार था जब किसी संविधान में लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी थी, मतलब लोगों के राइट्स को रखा गया। लिबर्टी क्या है? आपकी आजादी। इक्वालिटी क्या है? सब इक्वल है। फ्रेटर्निटी भाईचारा। डेमोक्रेसी के यही तीन स्तंभ है सबसे इंपॉर्टेंट, है ना। अगर ये तीन चीजें हैं, ये आइडियाज आपने ले लिए तो समझ लीजिए कोई भी देश समृद्ध हो जाएगा। तो लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी को रखा गया। फिर पोप को यहां पे जो रिलीजन का लीडर है वो पोप को बनाया गया। प्रॉब्लम दोस्तों लेकिन ये हो गई, लुई द सिक्सटींथ छोड़ छाड़ के भाग गए, समझ रहे हैं। लुई द सिक्सटींथ ने भागने की कोशिश की, औरत का भेष धरा और अपने ससुराल भागे, ठीक है। कहां पे ये भागे? ऑस्ट्रिया। इनकी बीवी ऑस्ट्रिया से थी, ऑस्ट्रिया में मोनार्की थी, तो ये भाग गए ऑस्ट्रिया, ठीक है। भागने की कोशिश की, जैसे ही ऑस्ट्रिया जाने वाले थे लोगों ने इनको पकड़ लिया, लोग पकड़ के इनको वापस लेके आए, ठीक है, लोग पकड़ के इनको वापस लेके आए। ये देख लीजिएगा दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। ग्रुप्स, दो ग्रुप बन गए थे। अच्छा अभी मैं आपको इसको, इसके बारे में भी बता, बताता हूं अभी, ठीक है। तो लोगों ने इनको पकड़ लिया, लोग इनको वापस लेके असेंबली में। अब देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी ना, लेकिन राजा तो खुद ही सब छोड़ छाड़ के भाग रहा है, काहे की कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, ठीक है। राजा यहां पे मिनिस्टर्स को अपॉइंट करेगा, लीगल अथॉरिटी की जरूरत है। भैया राजा नहीं, जो नया संविधान था लुई द सिक्सटींथ ने कॉन्स्टिट्यूशन को रेटिफाई किया था, जैसे प्रेसिडेंट करता ना वैसे। लेकिन अब क्या हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन नल एंड वॉइड हो गया। कैसे? क्योंकि राजा की अथॉरिटी चली गई ना, राजा तो खुद ही भाग गया। जब राजा भाग गया तो काहे का कॉन्स्टिट्यूशन, आप समझ रहे कि नहीं? कॉन्स्टिट्यूशन पे साइन राजा करेगा, लेकिन राजा ही भाग रहे थे। तो यहां पे असेंबली ने बोला कि ये क्या बकवास है, राजा ही जब सब छोड़ छाड़ के भाग रहा है, और ऊपर से जो जो जैकोबियंस थे, जो कि कॉमन पीपल को रिप्रेजेंट करते थे, ये तो वैसे ही बोल रहे थे कि लुई द सिक्सटीन पे ट्रायल चलाओ, इन पे मुकदमा चलाओ, इनको मारो, ये इतने दिनों से जो शोषण करके बैठे हुए हैं। राजा भाग रहे थे ऑस्ट्रिया, राजा को पकड़ लिया, असेंबली में लेके आए गए। अब क्या करें, नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाओ, नए संविधान बनाओ। तो यहां पे हम देखते हैं कि जो दूसरा कॉन्स्टिट्यूशन बना उसमें क्या था, सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को खत्म कर दिया।
राजा काहे का जब राजा भाग रहा है? कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की खत्म, France was a republic, France एक रिपब्लिक हो गया, ठीक है। दूसरा दोस्तों क्या हुआ, बाई कैमरलिज्म आया, जैसे है ना हमारे अपर हाउस लोअर हाउस, यार कितनी गंदी राइटिंग है मेरी <laughs> ठीक है। पहला हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की खत्म, दूसरा बाई कैमरलिज्म आया, अपर हाउस लोअर हाउस, समझ रहे हैं। तीसरा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, कैपिटलिज्म को इन्होंने इतना तवज्जो नहीं दिया, कम्युनिस्टिक प्रिंसिपल इन्होंने अपनाए, कैपिटलिज्म को इतना तवज्जो नहीं दिया, प्राइसेस फिक्स कर दिया इन्होंने, लोगों के लिए सरकार बनाई, और france एक सेक्युलर स्टेट हो गया, मतलब पोप की अथॉरिटी भी छीन ली गई एक तरीके से, ठीक है। और फिर डायरेक्टरी रूल शुरू होता है, यहां पे डायरेक्टरी बनाई गई, ठीक है। अभी डायरेक्टरी रूल क्या है अभी मैं बताऊंगा। दो ग्रुप हो गए दोस्तों, दो ग्रुप में डिवीजन हो गया। सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन आया, पावर किसके पास है? लोगों के पास, थर्ड स्टेट के पास, ठीक है। एक थे जेकोबियंस, जेकोबियन जो थे वो राइट में बैठते थे, ठीक है, सॉरी लेफ्ट में बैठते थे। जेकोबियंस जो थे, ये लेफ्ट और राइट का कंसेप्ट यहीं से आया है। जेकोबियन लेफ्ट में बैठते थे और जिरोंडियंस राइट में बैठते थे, ये थे लिबरल्स। जेकोबियंस किसको रिप्रेजेंट कर रहे थे? कॉमन पीपल, जो कि फार्मर्स थे, जो कि आर्टिजन्स थे। और जिरोंडिन जो थे, ये दोनों पॉलिटिकल पार्टीज थी, ग्रुप थे, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे थे? कैपिटलिस्ट क्लास, बिजनेसमैन को रिप्रेजेंट कर रहे थे। ये बैठते थे राइट में, ये बैठते थे लेफ्ट में, ठीक है। असेंबली में ये लेफ्ट में बैठते थे जेकोबियंस और ये राइट में। यहीं से ही कंसेप्ट आया, समझ रहे हैं। अब जेकोबियंस की आइडियोलॉजी अलग थी, जिरोंडियंस की आइडियोलॉजी अलग थी, लेकिन अल्टीमेटली इसमें जेकोबियन जीत गए, क्योंकि ये कॉमन लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे थे, कॉमन लोगों की, कॉमन लोग बहुत ज्यादा थे, ठीक है भाई। जहां मेजोरिटी होगी वही तबका तो जीतेगा ना। तो जेकोबियंस के लीडर थे मैक्सिमिलियन रॉबर्सपियरे, आपने इनका नाम सुना होगा, पहले लॉयर थे और बाद में जेकोबियन के लीडर हो गए, समझ रहे हैं। तो इन दोनों ग्रुप में मिलकर बनाई नेशनल कन्वेंशन। नेशनल कन्वेंशन क्या? कन्वेंशन क्या, जब सारी पार्टीज एक साथ मिलती है, तो यही दोनों मेनली ग्रुप थे, इन दोनों ने मिलकर बने नेशनल कन्वेंशन। अब इनका रूल चला 1792 से लेकर 1795 तक। इसके बाद डायरेक्टरी रूल आ गया। डायरेक्टरी रूल शायद मैंने बोल दिया था, I am sorry. National convention 1792 से लेकर 1795 तक, समझ रहे हैं। तो 1789 में Revolution शुरू हुआ, 1791 में संविधान आया, 1792 से लेकर 1795 तक नेशनल कन्वेंशन। नेशनल कन्वेंशन क्या, बेसिकली ये दो ग्रुप्स आपस में बैठते थे, बात करते थे, समझ गए। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अब लुई द सिक्सटींथ का क्या हुआ, उनको पकड़ा गया, पकड़ा गया, मार दिया गया, समझ रहे हैं, मार दिया गया गिलोटाइन से। गिलोटाइन क्या था? ये था गिलोटाइन। लोगों के सामने इस तरीके का होता था, नया एक हथियार था, यहां पे शरीर को रखा जाता था, ठीक है, ये सर है, ये ब्लेड नीचे आती थी, एक सेकंड के अंदर सर कट जाता था, और ये फिर जो गिलोटाइन करता था वो ऐसे सर को दिखाता था पब्लिक को, देखो मार दिया इसको मैंने, ऐसे ही राजा को मार दिया था। और ऐसे बहुत सारे मौतें हुई। कैसे मौतें हुई दोस्तों, देखिए हुआ क्या, 1792 में ऑस्ट्रिया और प्रूशिया, जिसको पिलिनिट्स वॉर बोलते हैं, ऑस्ट्रिया और प्रूशिया और बाकी जो मोनार्कीज थी, उन्होंने बोल दिया france में आ गया Revolution, आसपास जो देश है ना वो भी मोनार्की है, ठीक है। उनको यह डर सता रहा था कि हमारे यहां कहीं Revolution ना आ जाए, हमारे यहां कहीं क्रांति ना आ जाए। तो ऑस्ट्रिया और प्रूसिया ने क्या किया, वॉर डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, जिसको हम पीलीनिट्स वॉर भी बोलते हैं। इन्होंने रॉयल फैमिलीज को बचाने के लिए 1792 में, 1793 में यहां पे लुई को मारा गया, 1792 में ऑस्ट्रिया और प्रूसिया ने French, france के ऊपर वॉर डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, कि क्योंकि ये भी मोनार्की है और इनको पता अगर france में Revolution आया तो हमारे भी Revolution आ जाएगा, तो भैया अपनी मोनार्की बता-, बचाना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब भी Revolution आता है ना तो आसपास के देश हालत खराब हो जाती है। वो अपने, अपने को अरब स्प्रिंग में भी यही हुआ था 2010 में, अरब स्प्रिंग में जब मिडिल ईस्ट में Revolution हुआ था तो आसपास के जो देश थे ना उन्होंने अपनी मोनार्की को बचाना शुरू कर दिया था। तो यही हुआ, france ने भी बोला कि ठीक है हम भी तुम्हारे साथ वॉर में हैं, तो france की लेजिस्लेटिव असेंबली वॉर में चली गई ऑस्ट्रिया और प्रूसिया के साथ। एक और पॉलिटिकल क्राइसिस हो गई। अब पॉलिटिकल क्राइसिस क्या हुआ था, जेकोबियंस वर्सेस जेरोंडिन्स, अभी मैंने बताया दोनों ग्रुप के अलग-अलग व्यूज। जो जेरोंडिन्स थे वो थोड़े लिबरल थे, वो बोल रहे थे कि राजा को मारना नहीं चाहिए, लेकिन जेकोबियंस तो बहुत पहले से ही कह रहे थे, एक्सट्रीमिस्ट थे, उन्होंने बोला राजा को मारो, और अल्टीमेटली जेकोबियंस को पावर मिल गई। मैक्सिमिलियन रॉबस्पियरे ने पूरी असेंबली पे अपना कब्जा जमाया और 1793 में राजा को मार दिया गया। और फिर दोस्तों शुरुआत होती है रेन ऑफ टेरर की। रेन ऑफ टेरर मैंने यहां पे लगाना चाहिए था, आई एम रियली सॉरी, ठीक है। रेन ऑफ टेरर की बात करें दोस्तों तो ये 1795 तक चला। रेन ऑफ टेरर की बात करें, रेन ऑफ टेरर में क्या था, सॉरी सत्रह सौ तिरानवे से लेकर सत्रह सौ तिरानवे से लेकर सत्रह सौ चौरानवे तक चला रेन ऑफ टेरर। इसमें हर दिन, हर दिन 50-60 लोगों को मारा जाता था, ठीक है। जो भी एनिमी ऑफ द स्टेट था, जो भी यहां पे जेकोबियंस के खिलाफ बोलता था, रॉबस्पियरे के खिलाफ बोलता था, French Revolution के खिलाफ बोलता था, अगर वो सही भी बता रहा है कि हमारे संविधान में ये ये चीजें करनी है, आप थोड़ा गलत जा रहे हो, उनको पकड़ के गिलोटाइन कर दिया जाता था, बोलने का मौका ही नहीं दिया जाता था। रेन ऑफ टेरर शुरू हो गया था france में। और ये एक साल दोस्तों, ये जुलाई, जुलाई सत्रह सौ तिरानवे से लेकर अगस्त सत्रह सौ चौरानवे तक ये एक साल चला है और इसमें बहुत लोगों की जानें गई, डेली लोगों को मारा जाता था। तो एक तरीके से जो French Revolution है वो पूरा रेडिकल हो गया। French Revolution के ऑब्जेक्टिव कुछ और थे, लेकिन जैसे वक्त आगे बढ़ा यहां पे कट्टरपंथी आ गए और कट्टरपंथियों ने फिर बैंड बजानी शुरू कर दी। समझ रहे हैं? अब दोस्तों हम ये देखते हैं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुई, चर्चेस को खत्म किया गया, यहां पे प्रीस्ट को मारा गया, सितंबर मसाकर, बहुत ज्यादा दिक्कतें हुई, समझ रहे हैं। अब इसी दौरान एक ऐसे इंसान का अब क्या हुआ, अब हम ये देखते हैं दोस्तों 1795 को ये सारी चीजें थमी, समझ रहे हैं। 1795 को जब इधर रॉबर्सपियरे को जब देखा कि ये तो आउट ऑफ कंट्रोल हो गया, तो उसको पकड़ के लाया गया, है ना। यहाँ पे जो लोग थे, जो मेंबर्स थे, उन्होंने बोला ये तो आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका है, इसको कंट्रोल करना पड़ेगा। फिर उसके बाद असेंबली पावर यहाँ पे पूरा असेंबली के पास ही थी, लेजिस्लेटिव असेंबली। उन्होंने फिर यूनानिमसली ये डिसीजन लिया कि रॉबर्सपियरे को सबसे पहले पकड़ो। तो अल्टीमेटली रॉबर्सपियरे को भी पकड़ा और इनको भी खत्म कर दिया, गिलोटाइन से ही खत्म किया, इनको भी गिलोटाइन से ही खत्म किया। तो ये रीन ऑफ टेरर का खत्म हुआ। और उसके बाद हम देखते हैं कि डायरेक्टरी रूल शुरू होता है 1795 से लेकर 1799 तक। और इस समय पावर किसके पास? नेशनल कन्वेंशन, वही, क्योंकि देखिए इधर जेकोबियंस की तो पावर चली गई, मैक्स रॉबर्सपियरे चले गए, उनको मार दिया, जिरोंडियंस के पास वापस पूरी ताकत आ गई। तो अगर हम जिरोंडियंस की बात करें तो उनके पास पूरी ताकत। अब एक नया कॉन्स्टिट्यूशन, सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन, अभी मैंने आपको बताया था ना सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन की, कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की खत्म, रिपब्लिक हो गया, डायरेक्टरी रूल, यही वाला है। ये दूसरी बार कॉन्स्टिट्यूशन आया, ठीक है ना। तो सेकंड कॉन्स्टिट्यूशन आया और अब सब कुछ डायरेक्टर्स के पास आ गया, डायरेक्टरी रूल चालू हो गया 1795 से 1799 तक। जब इधर जेकोबियस ने हालत खराब कर दी तो, तो यहाँ पे डायरेक्टर्स बनाए गए, ठीक है, पाँच डायरेक्टर्स थे ताकि डिक्टेटरशिप को खत्म किया जा सके, ठीक है, जो कि रोटेशन पे यहां पे प्रेसिडेंट बनेंगे। तो डायरेक्टरी रूल चालू हुआ, है ना, डायरेक्टर्स बनाए गए और ये फिर देखेंगे कि france को कैसे आगे ले जाना है। ये चार साल तक चला। लेकिन दोस्तों इसमें एक इंसान का उदय होता है जिसका नाम है नेपोलियन बोनापार्टे। अभी मैंने आपको बताया ऑस्ट्रिया और प्रूसिया ने वॉर छेड़ दिया था, नेपोलियन बोनापार्टे ने इन दोनों को हराया, ठीक है। वॉर जो छेड़ी गई france के ऊपर, और france ने जब वॉर छेड़ी ऑस्ट्रिया प्रूसिया पे, तो हम ये देखते हैं कि france हराने में कामयाब रहा। नेपोलियन बोनापार्टे जो है उसने, उनका अपर हैंड था, और यहां पे नेपोलियन बोनापार्टे का उदय होता है। चार साल का 1795 से लेकर 1799 तक का भी ये जो रूल था दोस्तों, ये बहुत अच्छा रूल नहीं था, इसमें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हुई थी, है ना। तो अल्टीमेटली जब नेपोलियन को, नेपोलियन बहुत ताकतवर हो गया, आर्मी नेपोलियन के पास, और फिर वही चीज है कि जिसके पास आर्मी उसी के पास रूल। 1799 में उसको प्रॉपर अपॉर्चुनिटी मिल गई, 1799 में उसको अपॉर्चुनिटी मिल गई, और उसने फिर सब कुछ खत्म करके फर्स्ट काउंसिल स्टैब्लिश कर दिया था, काउंसलेट, जिसमें पावर जो है वो नेपोलियन के पास आ गई। तो एक तरीके से 1789 से लेकर 1799 तक ये Revolution चला, और 1799 में जब नेपोलियन का उदय होता है, फर्स्ट काउंसिल जैसे ही नेपोलियन ने बनाई वैसे ही Revolution खत्म हो गया, और ये नेपोलियनिक एरा की अब शुरुआत हो गई। अब 1799 से लेकर 1815 तक हम अगले लेक्चर में बात करेंगे क्या हुआ। 1802 आते आते नेपोलियन ने अपने आप को एम्परर भले ही घोषित कर लिया हो, मोनार्की दोबारा आ गई, नेपोलियन ने अपने आप को एम्परर घोषित कर लिया, डेमोक्रेसी के लिए Revolution किया गया था, लेकिन डेमोक्रेसी तो आई नहीं, समझ रहे हैं? लेकिन लोगों को यह पता चल गया था, लोगों को अब वो कहते हैं ना कि उनको आ, ये तो पता चल गया था कि जब हमको राइट्स दिए जाए तो क्या होता है और Revolution लाया जा सकता है। समझ रहे हैं? तो ये एक तरीके से पहला बड़ा Revolution था, फर्स्ट बिग Revolution, जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। और इसका सबसे बड़ा इंपैक्ट हुआ यूनिफिकेशंस। मोनार्की आ गई france में, लेकिन france में बार बार Revolution होते रहे। france में एटीन्थ नाइनटीन्थ सेंचुरी में बार बार Revolution होंगे, ठीक है, मोनार्की को खत्म करने के लिए। क्यों? क्योंकि अब लोगों को पता चल गया है कि Revolution से ही चीजों को सही किया जा सकता है। फिर से डेमोक्रेसी की भी शुरुआत हुई दोस्तों, जो इसमें राइट्स थे, declaration of the rights of man, ठीक है, वहां से डेमोक्रेसी। तो बहुत सारे जो देश बने उन्होंने सीधा French Revolution से इंस्पिरेशन ली। फिर नेपोलियन का जो रूल था उसके बाद बहुत जगह Revolution आ गए, बहुत जगह क्रांति आने लाने की कोशिश की गई और इसका सबसे बड़ा इंपैक्ट था यूनिफिकेशन। इटली और जर्मनी यूनाइट हो गए 1871 में, सबसे बड़ा इंपैक्ट। तो इंपैक्ट इसका बहुत बड़ा था, पूरी दुनिया इससे हिल गई थी और सबसे बड़ा इवेंट था जिसने आने वाले इवेंट्स को जन्म दिया। तो ये लेक्चर था दोस्तों French Revolution पे। मैंने एक एक चीज बहुत अच्छे से कवर की है, आई होप आपको समझ में आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.